नमस्ते, ओम शांति। दो सौ तिहत्तरवें दिन के ईश्वर वरदान में आप सबका स्वागत है। आज के ईश्वर वरदान में परम पिता परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि उनकी जो भी दी गई विल है, जैसे कि माता पिता भी एक विल करके जाते हैं अपने बच्चों के लिए तो परमात्मा भी एक विल करके जाते हैं। जाते कहाँ हैं? परमधाम वापस लौट जाते हैं और देखे क्या जाते हैं? हमें हमारी सौगात मतलब हमें जो एक गिफ्ट देके जाते हैं, हमें हमारी प्रॉपर्टी देके जाते हैं, जिसके बारे में हमने कल भी बात करी थी। तो वो प्रॉपर्टी क्या है, उसके बारे में अब हम समझेंगे गहराई से। देखें बाबा कहते क्या हैं? बाबा कहते हैं, सदा अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति करने वाले, अति इंद्रिय सुख। अब इंद्रियाँ क्या हैं? ये पाँच हमारी इंद्रियाँ हैं, जिनको हम कर्म इंद्रिय और ज्ञान इंद्रिय कहते हैं। आँखों से हम ज्ञान लेते हैं और कर्म भी करते हैं। किसी को आँखें बड़ी बड़ी करके दिखाई तो आपने कर्म किया उससे। आँखों से आपने नॉलेज ली, क्या क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, कानों से सुना आपने। कानों से आप सिर्फ़ ज्ञान ले सकते हैं, लेकिन कान कर्म इंद्रिय नहीं होगी आपकी। मुख आपका कर्म इंद्रिय हो गया आपका, ज्ञान इंद्रिय नहीं हुई है। तो परमपिता परमात्मा कहते हैं कि अगर हमें अति इंद्रिय सुख, इन इंद्रियों से सुख, परे वाला सुख, वो कौन महसूस करती है? वो आत्मा महसूस करती है। जब आत्मा सुख, शांति, प्रेम, आनंद, खुशी सब कुछ परमात्मा से लेना शुरू करती है, आस्ते आस्ते बढ़ता है वो एक्सपीरियंस परसेंटेज वाइज। जब परमात्मा से हम सब कुछ लेना शुरू करते हैं तो इनका सुख लेना हम आस्ते आस्ते बंद करते हैं, हमें दुनिया से कुछ लेना देना नहीं होता है। तो वो मेडिटेशन के थ्रू आता है। तो सदा अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति करने वाले अटल अखंड स्वराज अधिकारी भवा। अटल जो टल नहीं सकता और अखंड जिसका कभी खंडन नहीं हो सकता। स्वराज्य, स्व के ऊपर राज्य करना, मतलब मैं आत्मा जब तक इस शरीर के अंदर हूँ, इन कर्मेंद्रियों को मैं कंट्रोल कर रही हूँ, ये नहीं कि ये मेरे कंट्रोल करें, तो उसको स्वराज्य अधिकारी कहते हैं। अधिकारी भवा। विस्तार में चलें, बाबा कहते हैं <clears throat> जो बच्चे संगम युग पर, अभी कौन सा युग चल रहा है? दुनिया के लिए कलयुग चल रहा है, लेकिन यह है गुप्त संगम युग, जब पता ही नहीं होता लोगों को कि परमपिता परमात्मा आकर के ब्रह्मा के तन में, अपने सबसे पहले बच्चे के तन में आते हैं। सबसे पहला बच्चा जो सबसे पवित्र था, जन्म लेते लेते बिल्कुल अपवित्र हो चुका है, उसके पुराने तन में आते हैं, लास्ट जन्म के तन में उसके प्रवेश करते हैं। सबसे पहले अपने बड़े बच्चे को ज्ञान देते हैं और बड़े बच्चे के द्वारा वो चारों तरफ़ ज्ञान फैलाते हैं। तभी कहते हैं ब्रह्मा के द्वारा स्थापना। तभी चार मुख दिखाई देते हैं ब्रह्मा के, क्योंकि चारों तरफ़ ये ज्ञान फैलता है, गुप्त ज्ञान। तो जो बच्चे संगम युग पर अतीन्द्रिय सुख का वर्षा सदा काल के लिए प्राप्त कर लेते हैं, अतीन्द्रिय सुख का वर्षा, जिनको की प्रैक्टिस हो जाती है कि इन इंद्रियों से मुझे सुख नहीं चाहिए, वो सदा काल के लिए वर्षा सदा काल के लिए प्राप्त कर लेते हैं, अर्थात जिनका बाप के विल पर पूरा अधिकार होता है। तो परमात्मा कुछ विल करके जाते हैं, तो अगर नालायक बच्चा होगा तो उसको विल नहीं मिलेगी, तो अगर लायक होगा तो ऑब्वियसली पेरेंट्स जो होंगे वो विल करके जाएँगे कि भैया ये संभाल पाएगा, हमारी प्रॉपर्टी जो हमने इतनी मेहनत से बनाई है ये नहीं संभाल पाएगा, उसको इतना नहीं मिलना चाहिए।
तो पुराने ज़माने में लोगों के संस्कारों को देख करके, उनके ज्ञान को देख करके माता पिता विल करके जाते थे। या कोई बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हो, कोई कंपनी हो तो अगर बच्चा उनका खुद का अपना, खुद का ही सपूत अगर अच्छा ना हो तो किसी और व्यक्ति को विल करके चले जाते थे उसके संस्कार स्वभाव दे करके। लेकिन आजकल तो उल्टा है। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि मैं भी जो हूँ उन्हीं को विल करके जाता हूँ जिनके अंदर अतीन्द्रिय सुख, आत्मा का सुख इन इंद्रियों के द्वारा लेने की इच्छा कम हो जाती है, घट जाती है। क्योंकि हमारी जो इच्छाएँ हैं वही हमें से, हमसे पाप कराती हैं। लोभ में लाती हैं, अहंकार में लाती हैं, घृणा में लाती हैं, ईर्ष्या में लाती हैं। ये इंद्रियों से तो होता है सब कुछ महसूस। तो अगर आत्मा का कंट्रोल नहीं होता है, वो सब कुछ इन इंद्रियों से होता है, तब जाकर के हम पाप करना शुरू करते हैं। लेकिन जो आत्माएँ इन इंद्रियों पे कंट्रोल कर लेते हैं, उनको इन चीज़ों से सुख नहीं चाहिए तो उनको लोभ भी नहीं होता, अहंकार भी नहीं होता, ईर्ष्या घृणा भी नहीं होती उनको। तो वो परमात्मा से सुख शांति प्रेम लेते हैं तो उनको परमात्मा कहते हैं, उनको मेरी विल मिलती है। विल पर पूरा अधिकार होता है, वे विल पावर वाले होते हैं। अब विल, परमात्मा कितना मीठा बोला, विल की पावर मिलना, ये विल पावर है। उन्हें अटूट अटल अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति होती है। अटूट और अटल अति इंद्रिय सुख की अनुभूति, यानी कि थोड़ा थोड़ा टाइम हम दुनिया में चले गए, थोड़ा टाइम हम परमात्मा की तरफ़ चले गए, जो कि बहुत होता है स्टार्टिंग में। फिर आस्ते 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 जैसे जैसे आपको परमात्मा से सुख मिलता है और आपको समझ आता है कि इस दुनिया में कुछ रह नहीं गया है, इस दुनिया से जो सुख मिलते हैं वो थोड़े अल्पकाल के लिए, थोड़े समय के लिए, कितना हम उसमें जाएँगे तो आप ऑटोमेटिकली फिर परमात्मा की तरफ़ चलने शुरू होते हैं। इस दुनिया में जाएँगे दुख होना शुरू होता है, फिर आपको याद आता नहीं परमात्मा की तरफ़ चलना है। तो आस्ते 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 ये जो फ्लक्चुएशन है, ये फ्लक्चुएशन आस्ते आस्ते घटती आती घटती आती घटती आती पेंडुलम की तरह, और फिर समय आ जाता है कि आप संपूर्ण अतीन्द्रिय सुख की तरफ़ ही जाना शुरू करते हैं, जो कि फिर अटूट और अटल हो जाता है। ऐसे वारिस अर्थात संपूर्ण वर्षे के अधिकारी ही भविष्य में अटल अखंड स्वराज्य का अधिकार प्राप्त करते हैं। भविष्य में मतलब सत्ययुग, यह है संगम युग। दुनिया वालों के लिए कलयुग, लेकिन यह संगम युग, यह है ट्वाइलाइट जोन, मतलब कि अब कलयुग से अब हम सत्य की ओर हम चल रहे हैं। आत्माएँ थक चुकी हैं दुनिया की तरीके से, टेक्नोलॉजी में सुख नहीं मिल रहा उनको, खान पान में इतना ज़्यादा सुख नहीं मिल रहा है, थक चुकी हैं उससे सुख पाने की कोशिश करते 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 थक चुकी हैं। तो अब वो स्पिरिचुअलिटी की तरफ़ चल रही हैं कि परमात्मा कौन है, मैं कौन हूँ, कहाँ से आए हैं और ये दुनिया जा कहाँ रही है। तो जो दुनिया जा कहाँ रही है उसका आंसर है सत्युग आने वाला है इस धरती पर। तो उसके लिए कौन सी आत्माएँ होंगी? सत्युग में वो आत्माएँ होंगी जिनका कोई कंट्रोल ही ना हो, मुख से कुछ भी निकल गया, आँखों से कुछ भी देख लिया, कानों से कुछ भी सुन लिया, कर्म कुछ भी कर दिए। ऐसी आत्मा क्या सत्युग, सत्युग मतलब हेवन, मतलब स्वर्ग धरती पर क्या ऐसी आत्मा जाएँगी कि वो आत्माएँ जिनका, जिन आत्माओं का सारी कर्मेंद्रिय पूरा कंट्रोल हो, स्व के ऊपर राज्य हो, वो आत्माएँ सत्युग में जाएँगी। तो आप सोचिए खुद से। तो परमात्मा कहते हैं अधिकार प्राप्त करते हैं, कौन सा? अटल अखंड स्वराज्य का अधिकार भविष्य में। तो आप कौन सा राज्य प्राप्त करना चाहते हैं? अगर आप चाहते हैं कि आप ये स्वराज्य प्राप्त करें जो कि परमात्मा आकर के देने के लिए तैयार हैं, सहज RAJYOGA के द्वारा। तो आप भी जाकर के ब्रह्मा कुमारी में सहज RAJYOGA क्या है, MEDITATION, उसको आप सीख सकते हैं जाकर के। आपका दिन शुभ हो, आप सुखी रहें। ओम शांति इसके साथ।